नमस्कार दोस्तों, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट Gulab Jamun का recipe. चलिए देखें कैसे बनाएँ। देखिए दोस्तों, यहाँ Gulab Jamun का मिश्रण है, ये गिफ्ट्स का है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। यहाँ 500 ग्राम शक्कर है, तीन इलायची, एक चुटकी केसर, तलने के लिए रिफाइन ऑयल, आप चाहे तो घी भी यूज़ कर सकते हो। 200 ml मिल्क लगेगा और पानी चाहिए साढ़े सात सौ एम एल। देखिए दोस्तों, अब मैं गिफ्ट्स का मिश्रण जो Gulab Jamun का आता है उसको काट लूँ, कांची के सहायता से काट के निकाल लूँगी। देखिए ये एकदम चट जल्दी मेहमान आ जाए घर में तो आराम से चट जल्दी बन जाता है, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता है। देखिए दोस्तों, अच्छे से पहले मैं इसको मिश्रण को रगड़ते हुए मिक्स करूँगी। अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि पैकेट में रहता है तो इसे गुलाब बन जाता है, इसीलिए इसे अच्छे से मिक्स कर, कर लेना है। देखिए अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। देखिए दोस्तों, अब मैं मिल्क को ज़रा सी गरम, गुनगुना, हल्का गुनगुना रहेगा, इसे गरम देना पड़ेगा, एकदम हल्का गरम गुनगुना। अब थोड़ा-थोड़ा दूध देते हुए मिश्रण को अच्छे से सान लूँगी। देखिए दोस्तों, इसे मिक्स कर लेना है। थोड़ा-थोड़ा, एकदम थोड़ा-थोड़ा दूध देना है, क्योंकि गीला हो जाए तो Gulab Jamun अच्छा नहीं बनेगा। देखिए ये हाथों में बहुत चिपकता है, इसीलिए इसको सावधानी से चिपकता है तभी भी इसे सान लेना पड़ेगा अच्छे से। देखिए सान के बहुत आटा जैसे हम लोग सानते हैं वैसे ही सानना है। देखिए दोस्तों, मिश्रण अच्छे से साना हो गया। अब मैं इसको अच्छे से से करके ठास लूँगी बहुत अच्छे से। जितना अच्छा इसको सान के तैयार करूँगी उतना Gulab Jamun अच्छे से फूलता है। देखिए ऐसे मिश्रण को बहुत अच्छे से सान लेना है।
देखिए दोस्तों, अब मैं मिश्रण को सान ली हूँ। अब मैं ढक के इसको दस मिनट के लिए रख दूँगी। अब मैं एक कढ़ाई बिठाई हूँ। कढ़ाई में शक्कर डाल दी हूँ। अब इसमें मैं पानी भी दे दूँगी। यहाँ मैं 500 ग्राम शक्कर यूज़ की हूँ, उसीलिए साढ़े सात सौ एम एल पानी यूज़ कर रही हूँ दोस्तों। देखिए अब मैं गैस मेरा यहाँ हाई फ्लेम में रहेगा, रहते हुए शक्कर अच्छे से गल जाए। देखिए दोस्तों, शक्कर में बहुत गंदा है, उसीलिए इसमें चार चम्मच के करीब मिल्क डाल दूँगी। डालने से, मिल्क डालने से होता क्या है, बहुत अच्छे से जब उबाल आएगा, देखिए इसके चारों तरफ़ से गंदा जो रहता है शक्कर में, वो ऐसे छाछ झाग बन जाता है। देखिए दोस्तों, अब मैं कोई भी छनता के मदद से इसको झाग को निकाल दूँगी, तब मेरा शक्कर एकदम साफा हो जाएगा। देखिए दोस्तों, ऐसे ही निकाल के फेंक देना है, क्योंकि शक्कर हम लोग धो भी नहीं सकते हैं, ऐसे इतना गंदा खा भी नहीं सकते हैं। इसीलिए इसका यही एक सोल्यूशन है कि इसमें शक्कर में थोड़ा दूध डाल के इसको अच्छे से उबाल लेने से ही गंदा जितना रहता है ऊपर आ जाता है। देखिए इसको निकाल लूँगी। देखिए दोस्तों, निकाल ली हूँ गंदा। अब मैं इसमें केसर डाल दी हूँ। डाल के तीन जो इलायची रखी थी, इलायची को ज़रा सी तोड़ के दे दी हूँ। दे के अब चाशनी को बहुत अच्छे से उबाल लूँगी। देखिए दोस्तों, अब मैं ज़रा सी चेक कर लूँ जे ये चिपकता है क्या। ज़रा सी ज़रा सी चिटचिटा होने से ही हो जाएगा, ज़्यादा नहीं, तार वाला नहीं चाहिए। देखिए दोस्तों, अब मेरा चाशनी बन के तैयार हो गया है। चाशनी को मैं साइड में रख दूँगी। देखिए दोस्तों, चाशनी को अब मैं एक थाली से ढक दूँगी, क्योंकि चाशनी मेरा ठंडा नहीं हो, इसीलिए ढक के रखूँगी। अब मैं जो मिश्रण को रखी थी छान के उसको रख कर लूँगी। देखिए दोस्तों, ये ज़रा सी ड्राई हो गया है और थोड़ा सी दूध देते हुए इसको छान लूँगी। फिर से मैं ये मिश्रण ड्राई हो जाता है। यदि आपका ड्राई हो तो आप और एक चम्मच मिल्क दे के इसको ऐसे छान लीजिए। और यदि देखिए एकदम ठीक है मिश्रण, तब नहीं देना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, मिश्रण को मैं सान के तैयार कर ली हूँ।
अब मैं इसका लोइया काटूँगी। आप छोटा बड़ा जैसा भी चाहते हैं, आपकी मर्ज़ी आप कर सकते। देखिए दोस्तों, मैं मीडियम पीस कर रही हूँ तो ऐसे भी फूल जाएगा। देखिए दोस्तों, अब मैं हथेली के सहायता से ऐसे गोल गोल बना लूँगी। देखिए दोस्तों, एकदम अच्छे से चिकना होना चाहिए, फटा नहीं रहना चाहिए, नहीं तो गुलाब जामुन फट जाएगा। देखिए ऐसे मैं इसको गोल गोल सबको बना लूँगी गुलाब जामुन के शेप में। देखिए दोस्तों, ऐसे ही सबको तैयार कर लेना है। देखिए दोस्तों, मैं तो गुलाब जामुन को तैयार कर ली हूँ। यहाँ मेरा 22 पीस गुलाब जामुन हुआ है। देखिए आप छोटा करने से और ज़्यादा हो सकता है। देखिए दोस्तों, ऑयल मेरा एकदम हल्का गरम चाहिए, ज़्यादा गरम ऑयल नहीं चाहिए। यहाँ गैस एकदम धीमी रहेगा। अब कढ़ाई में मैं आठ पीस दे दूँगी। इसमें ज़रा सी ऑयल ज़्यादा दे, देने से अच्छा रहता है। देखिए दोस्तों, क्योंकि गुलाब जामुन अच्छे से सीखता है, एकदम हल्का आँच जो आँच में होना चाहिए। हल्का हाथों से ऐसे घुमाते रहना है, नहीं तो एक तरफ से ज़्यादा ब्राउन हो जाएगा, एक तरफ से कच्चा रह जाएगा। इसीलिए देखिए दोस्तों, ऐसे हल्का हाथों से घुमाते हुए गुलाब जामुन को सेक लेना है। देखिए दोस्तों, गुलाब जामुन पूरा सीख गया है। अब मैं निकाल लूँगी। ऑयल को ज़रा सी साइड में रखते हुए कढ़ाई के। अब मैं गरम गरम चाशनी में गुलाब जामुन को दे दूँगी। देखिए दोस्तों, ऐसे ही सेम प्रोसेस में मैं तैयार कर ली हूँ। दोस्तों, गुलाब जामुन बन के तैयार हो गया है। आप लोग भी बनाइए, बनाकर खाइए और कैसा बना है मुझे कमेंट कीजिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर से मुलाकात होगा नई कोई वीडियो के साथ।